आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, welcome to Doubtnut. आज का हमारा डाउट है, हमें बोला है कि नंबर ऑफ peptide bond क्या होंगे इस मॉलिक्यूल के अंदर। ये पर्टिकुलर हमें मॉलिक्यूल गिवन है, इस मॉलिक्यूल के अंदर कितने नंबर ऑफ peptide bond होंगे। तो देखो, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि peptide bond है क्या। तो जैसे कोई भी हमारा अमाइनो एसिड्स होता है, अमाइनो एसिड्स होते क्या हैं? अमाइनो एसिड्स के अंदर हमारा एक तो एन एच टू ग्रुप होता है। अमाइनो एसिड्स बेसिकली जो आ, होते हैं मोनोमर्स होते हैं किसी भी प्रोटीन मॉलिक्यूल के, है ना, उनको अमीनो एसिड्स बोलते हैं क्योंकि उनमें अमाइन ग्रुप भी होता है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी होता है। तो मैंने कोई भी एक अमाइनो एसिड्स लिया, जैसे जैसे N H two C H two N C double bond O N O H. इस पर्टिकुलर अमीनो एसिड्स को हम क्या बोलते हैं? ग्लाइसिन बोलते हैं। और जैसे मान लो मैंने एक और अमीनो एसिड्स लिया और उस अमीनो एसिड्स का जो मैंने स्ट्रक्चर है वो अमीनो एसिड्स की स्ट्रक्चर क्या हुई, this is N H two, N H two के साथ दिस इज सी एच, इस सी एच से मैंने क्या लगाया, यहाँ पे सी एच थ्री लगाया और इस सी एच थ्री से मैंने यहाँ पे अटैच किया this is C double bond O O H, है ना। इस पर्टिकुलर अमीनो एसिड्स को हम एलानिन बोलते हैं। ओके, अब देखो होगा क्या, जैसे ये अमीनो एसिड्स होते हैं तो ये आपस में क्या करते हैं, रिएक्ट करते हैं। तो ये रिएक्ट किस तरह से करते हैं कि इस एन एच टू का, ये जो हमें एन एच टू दिख रहा है, इसका तो निकलता है एक हाइड्रोजन और इसका निकलता है एक ओ एच, यानी वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाता है। और वाटर मॉलिक्यूल निकलने के बाद एक peptide bond बनता है और वो peptide bond क्या होता है वो भी देखते हैं। तो देखो हमें जो कंपाउंड मिलेगा वो कंपाउंड क्या मिलेगा, this is N H two, N H two से क्या लगा है, दिस इज सी एच टू लगा है, सी एच टू से यहाँ पे लगा रह गया क्या, सी ओ रहा, क्योंकि यहाँ से ओ एच निकल गया तो सी ओ ही बचा यहाँ पे, है ना। और इस एन एच टू से यहाँ से एच निकल गया तो यहाँ पे एन एच बचा, तो it will give rise to, यहाँ पे हमें क्या मिला, देखो यहाँ पे मिला दिस इज कार्बन, कार्बन से लगा है यहाँ पे एन एच, एन एच से लगा है क्या यहाँ पे सी एच लगा है, सी एच से क्या लगा है हमारा मिथाइल ग्रुप लगा है, मिथाइल ग्रुप से क्या लगा है C double bond O and this is O H. Okay, ये कंपाउंड मिला। तो अब देखो यहाँ पर क्या बना, यहाँ पर हमारा एक peptide bond बना। जैसे कि तुम देख सकते हो ये वाला जो बॉन्ड होगा, ये वाला बॉन्ड, इस बॉन्ड को हम क्या बोलेंगे, अमाइड बॉन्ड बोलेंगे। और इस अमाइड को ही हम क्या बोलते हैं, पेप्टाइड बोलते हैं, है ना। तो this amidic bond is nothing but this is the peptide. Okay, तो देखो यहाँ पे हमने कितने अमीनो एसिड्स लिए भाई, देखो अगर मैं कह सकता हूँ यहाँ पे एक तो अमीनो एसिड्स ये है और एक अमीनो एसिड्स ये है, है ना, दो अमीनो एसिड्स मैंने लिए, तो जो हमें peptide bond बना वो कितना बना, एक peptide bond बना। तो यानी मैं ये कह सकता हूँ कि अगर मैं क्या लेता हूँ, अगर मैं अमीनो एसिड्स लेता हूँ, अमीनो एसिड मैंने कितने लिए यहाँ पे, टू लिए, तो जो peptide bond होगा, जो हमें peptide bond मिला वो peptide bond is nothing but this is क्या मिला, एक मिला। यानी जितने अमीनो एसिड्स होंगे उनमें से अगर मैं एक माइनस कर देता हूँ तो मुझे क्या मिलते हैं, उतने ही peptide bond मिलते हैं। ओके, क्लियर? ओके, नाउ अब अगर मुझे ये पता चल जाए इस मॉलिक्यूल के अंदर कितने हमारे अमाइनो एसिड्स हैं, तो मुझे ये पता चल जाएगा कितने बॉन्ड होंगे, है ना, यानी कितने peptide bond होंगे। अब देखो this is the amidic bond, एक तो अमाइड बॉन्ड हमारा यहाँ पर ये है, सिमिलरली एक अमाइडिक बॉन्ड ये है, है ना, एक अमाइडिक बॉन्ड ये है, सिमिलरली एक अमाइड बॉन्ड ये है। अब वेदर ये हमारा peptide bond मतलब ये अमीनो एसिड से मिलके बना है नहीं बना है, इस चीज़ को हम देख लेते हैं। ओके, नाउ अब हम क्या करें, हम जैसे मान लो हमने क्या करा, इन दोनों को रिएक्ट कराया और यहाँ से क्या हुआ, वाटर मॉलिक्यूल का लॉस हुआ। तो अगर मैं क्या करवाता हूँ, इसका हाइड्रोलिसिस कराता हूँ ना, तो हाइड्रोलिसिस कराने पे हमें क्या मिलेगा, हाइड्रोलिसिस कराने पे हमें अमीनो एसिड्स पता चलेंगे अमीनो एसिड्स कितने हैं। तो बेसिकली मैंने क्या किया यहाँ पे, इनका हाइड्रोलिसिस कराया। हाइड्रोलिसिस मतलब H two O in the presence of H plus. तो क्या होगा, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। तो ये वाला जब बॉन्ड ब्रेक हुआ होगा तो जैसे मैंने तुम्हें बताया यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड था, तो कार्बोक्सिलिक एसिड का OH निकला और NH2 का H निकला, तो हमें ये बॉन्ड मिला और ये वाला बॉन्ड ही तो ये है। तो सिमिलरली जो C डबल बॉन्ड O है इससे OH लगा दो और ये जो हमारा NH है इससे H लगा दो तो NH2 बन जाएगा। तो देखो कौन कौन से अमीनो एसिड्स हमें मिलेंगे। हमें इससे कौन सा मिलेगा, हमें इससे मिलेगा this is NH2, NH2 से क्या लगा है, CH2 लगा है, CH2 से क्या लगा है, दिस इज CO, और इससे क्या लगा है, OH लगा है। एक तो अमीनो एसिड्स ये हुआ, प्लस दूसरा अमीनो एसिड हमें क्या मिलेगा जब मैंने हाइड्रोलिसिस कराया, तो दूसरा मिलेगा, देखो अब ये जो था वो NH, ये NH2 में कन्वर्ट हो जाएगा क्योंकि हमारा CO group C H, C O O H में कन्वर्ट हो गया, तो this will convert to the CH2, this is convert to the NH2, sorry this is not CH2, this is NH2। NH2 के बाद क्या लगा है, CH लगा है, CH पे क्या लगा है, CH3 लगा है, CH3 से फिर वापस हमारा क्या है, CO आया, CO का मैंने किस में कन्वर्ट कर दिया, OH में कन्वर्ट हो गया। ये वाला जो CO है उसको मैंने OH में कन्वर्ट हो गया। फिर अगेन हमारा आगे अमीनो एसिड है, अमीनो एसिड है, फिर वापस हम उसको लिख लेते हैं। तो ये वाला जो NH होगा, ये वाला जो NH होगा, ये अगेन क्या किस में कन्वर्ट होगा, दिस इज NH2, क्योंकि अमाइड बॉन्ड है, है ना। तो N this is CH, this is PH, और PH के साथ मैंने क्या लिया यहाँ पे, this is CO and this is OH, okay. और उसके साथ देखो यहाँ पे क्या लगा है, उसके साथ यहाँ पे लगा है बेंजीन और उसके ऊपर NH2, यानी ये हमारा क्या है, एन, ये है हमारा एनिलीन, और एनिलीन तो हमारा अमीनो एसिड नहीं है, तो ये वाला कंपाउंड तो हमारा अमीनो एसिड नहीं है एनिलीन तो। तो अमीनो एसिड्स हमारे कितने हैं, अमीनो एसिड्स हैं हमारे एक, दो और तीन अमीनो एसिड्स हैं। और मैंने तुम्हें बताया था अगर अमीनो एसिड्स दो हैं तो हमारे peptide bond कितने बने, एक बॉन्ड बने। अगर अमीनो एसिड्स कितने हो गए, अब जैसे तुम यहाँ पे देखो यहाँ कितने अमीनो एसिड्स आए, तीन अमीनो एसिड्स आए, तो यानी अगर हमारे अमीनो एसिड्स कितने हैं यहाँ पे? तीन हैं। तो peptide bond कितने बने होंगे? देखो peptide bond बने होंगे यहाँ पे तीन माइनस एक यानी थ्री माइनस वन यानी कितने आए? Two amino acid, two peptide bond आए। तो ये कह रहा था कि बताओ इस पर्टिकुलर कंपाउंड में कितने peptide bond हुए, तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा कि कितने peptide bond बने होंगे यहाँ पे, टू इसका आंसर होगा। आई होप आपको ये पूरा कंसेप्ट समझ में आया, ये वीडियो क्लियर हुई। Thank you so much for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।